सब्सक्राइब देख दी है गिया स्टडी भी सदी गल हमेशा हुन दी है सबनों पता हैगा के असी इड़ी अगलाइब देवीच जा सकते हैं वह लग इस अनुन नहीं होंदी हैंगी सो प्रॉपर ओही नौलाइज आज इस शो देविच तो हनो प्रवाइट कर वाँगे जी के इस कैटागरी देविच तो और डी पी आ जड़ी लग सक दी है कि कैनेडा दी कितना दा तो होड़ा एलिचिबिल्टी क्रिटीरिया जड़ा रहेगा कि दा दा तो होड़ा पर फाइल रहेगा सो जी एक्सपर्ट नूँ इन्वाइट किता गया लांडमा के इमिग्रेशन तो रेगुलेटर कनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट जो के ICC RC मेंबर भी ने जस्ट्रीट पाटिया सब तो पहला था वैलकुम कर लेने वालकुम अर्वाम थैंक्यू जी नंबल लैंडमा के इमिग्रेशन ते लगा था टीवी स्कूरीन ते फ्लैश हो रहे ने नोट करने ने नीचे ऑफस किते किते हैं गिने ओवी फ्लैश हो रहे ने जेडी ओर्डियन्स अडना नो दाजिये कि आसी औरेडी पिछले शो देवेच पीया नो लेकि डिसकुशन किती सी कि जज़देवेच बेसिक नॉलज जडिया तो हौनो परवाइट करवा देगी तो मैं मैं रिक्वेस्ट करांगी कई वाद नमी ओर्डियन्स अडना जोड किता है there is express entry program जड़ा कि अगर ता देकौल एक skilled trade शी है इए experience है एगा है यह अगर ता देकौल तुसे किते managerial role एli supervisory role विच है गयो तो एक 12 मीने दा continuous experience है मतलब एक साल दा continuous work experience है IELTS दे score है रिगे ने, which is CLB7 नाल ता देकौल Master's degree, Bachelor's degree है गये तुसी अपनी application definitely लिगा सक दियो एक्स्प्रेस एंट्री देविच और देचिक पॉइंट बेस सिस्टम होंदा है जिन्नों आपा कॉंपरी हैंसिव रांकिंग सिस्टम के दिन्या तो साथे स्कोर जरे अपने हैगेने कालकुलेट करवा सकते हो साथे ओफिसे विजट करके अपने डॉक्यमेंट कर आखे ते होर बड़े कालकुले साथे आट जरी जरी आखे नितापी आएंसिट है को बाद बाद किते हैंसिव एक्स्प्रेसेंट्री व्यू प्लस तरी हाना चैनल को अग्यों था प्रिट इनकोल बोट कि पिछले एक पिछले एपिसोड ची लिए थी तोल 1.200 पॉइंट थाल्त कर दें चरण्ट कटॉफ चाल रही है और 4.69 डी चल दी पही है So, किसे दा स्कोर 460 रह गया ब्रका सिर्था इस्टार रह गया जायो नहीं को जन्ना मजी एक्स्पिरिंस हैं तो आधी ऐच 35-36 हो गई, मतलब आप ती पॉइंट ओथे ही गवाव एथे and you are very eager, I always say how eager are you to be in Canada that तुसी ताधी किन्नी चाह है PR लेहन दी Canada दी, ओधी डिपेंड करदा है कि how do you want to proceed ahead हुन for example, साथ एकोल कोई 35-year-old आए, मैरेड है, छोटा बच्चा है MBA है यह यह बचलर्स है और नाल 35 उमर हो गई IELTS दे बैंट साथ इचे तो उतने नहीं आरे right, score के में आपावदा ही है but desperate to be in Canada आपानू Canada पहुचना है so what is the option? Canada ही कह हुजा कंट्री है गई, जड़ा केंदा है age does not define when you get educated Canada दे विच सच साल दे उमर दे लोकी वी university जाके पढ़ाई कर देने so Canada ही कह हुजा कंट्री है जड़ा तानू welcome कर दा है, even if you are at the age of 35 to study as an international student यह myth है, this is false जड़ा लोका दो लगदा है कि साड़कोल gap है ता असी study ते नहीं जा सकदे अगर तुसी अपना gap justify कार सकते हो Canada is one country that welcomes you as a student ता for example, तुसी 35 साल दे हो गया हो ता अड़कोल bachelor's degree है you are married now, obviously तुसी इंडिया चुन पड़ाई नहीं करना चाहोगे IELTS ते अपने score नहीं बादरे साड़े छे ते असी बैठे है ता अड़कोल की option है ता अड़कोल bachelor's degree है apply for a postgraduate diploma in Canada किसे भी university दे विश्य college देविश तानो admission मिल जाएगी विच साड़े चे बैंड अगर ताड़े आए होईने तानो IELTS academic लिखना पेगा university college दे लई तुसी अपनी offer लेके you reach Canada as an international student 2 साल दी अपनी पड़ाई करो as an PG diploma करो postgraduate diploma करो 2 साल दी पड़ाई तानो 3 साल दा work permit देगी legally Canada दे विच रहन लीजिए तुसी किते वी काम कर सकते हो ओ एक साल चापना work experience गेन करो एक साल दा you have 5 years in Canada on your study plus work experience to decide on your PR अगर तुसी उथे पांच के 5 साल दे विच अपनी PR फिगर आउट नहीं कर पाई then you can prove me wrong because जड़ा बच्चा इत्थो Canada जाना है ओ बच्चा ड़ाई पिन साल दे अंदर पियार हो जाना है तिन साधे तिन साल दे ते हून अगर आपां काल करी है कि Canada in Immigration ऐस ताइम ते बहुत जादा लीनेंट हो यह है यह तेंपरिडी वर्कर है ने इस करके वाया इससे एस एक्सप्रेस एंट्री प्लस टड़ी इस इकोल केनेडियन एक्सप्रेस क्लास because ता अधे कोल एक्सप्रेस इंडिया दा भी है तो तुसी उन चैनडा चलेगे दो साल दी उत्फे पड़ाई कर ली एक साल दा तुसी उत्फे एक्सप्रेस गेंड कर लिया इस साब उन तुसी अगर एक्सप्रेस एंट्री इंडर टोटल अप करके पाऊगे ता अधा जड़ा स्कोर है और राम नाल साधे 400 सवा 400 तो उत्ते चला जाएगा तो नो इना बैंड दे उत्ते भी आइस ते फोकस नहीं करना पहेगा साधे छे साथ पैंड नाल ही अगर मैं करंट कट ओफ दी कल करना कानड़ दे विच करंट कट ओफ साधे 300 चल रही है तूबी प्रसाइज 357 कट ओफ चल रही है अगर बैंक तो लोन भी अगर ले सकते हो education दा I would recommend कि तुसी कानड़ जाके अपनी पढ़ाई करो उत्ते जाके ताड़ एक्स्टेंसे 5 यर्स हागे ने to decide on your Canadian PR and I can assure यू इत्ते बैठके अपनी PR वैसे अगर अगर आपना जावांगे एक दो साल दी पढ़ाई लवांगे अपने तुसी करियर नू भी एलेवेट करोगे होर पढ़के अग्य वी नाल अपना उत्ते experience गें करोगे and then you can be a PR on this I would like to add one point मैं ते क्या सी अगर तुसी married हो मैं अपना पिछे बच्चा दे वाइफ चाड़के ता नहीं जा सकता ओदेली वी बहुत अच्छे options हैं जन्हों आपा कैदने है spouse open work permit तुसी Canada तुसी अपनी पढ़ाई करोगे तदा spouse तदे पिछे अपने बच्चे देनाल Canada आ सकता है on open work permit and they are legally allowed to work in Canada full time with any employer anywhere in Canada जो तक तुसी होते अपनी पढ़ाई कर रहे हो जो तुसी work permit पहुंच जाओगे ओदो ताड़ाई spouse ताड़ेनाल open work permit ताड़ेनाली रहेंगे मतलब till the time you do not get your PR for next 5 years your spouse is going to be with you and तुसी अपनी PR उस बेसिस ते decide कर पाओगे बिल्कुच जी बहुत वधी आपा कह सकते है रस्ता है क्योंकि बहुत सारे candidate इतना दे हुंदेने जाना चौन देने पर आइस्टो बैंड नहीं आँदे ते लगदा है कि जो 35 तक सटी एज होगी होना सी study visa ते भी नहीं जा सकते जाना चाहिए तो हड़ा एक्सपीडेंस किया है कर तुसी वेले बाठे है गयो जा कोई जाब किती है कोई कम किता है गा तुसी जस्तिफाइग होना चाहिए तो हड़ा जाना चाहिए तुसी जस्तिफाइग जाना चाहिए तो हमांगे कि लांड बाठ इमिग्रेशन दे ओफिस एक वर विज़ाट करके अपना परफाइल जड़ाओ उडिसकस जरूर करो तो है तुसी पॉणच पाऊगे अपनी ड्रिम डेस्टिफिनेशन ते अच्छा जे करूं मैं गल कर आ चाहिए जाहे गल कर दे चाहे गल कर दे है चाहे ग्रेजूए परसंटेज कुछ मैटर कर दी है जे कर एक्सप्रेस एंट्री जाना जा पी एंप दे डेज जाना है अग पुरक्षेत्र उनिवस्टी तो मास्टर्स की थी हुन में अपने पेपर एक्सप्रेस एंट्री च लगादा तानू अपनी एजुकेशन जेडी हेगी है तानू अपनी एजुकेशन दे हिसाब नल कनेडियन क्रिडेंशन दे हिसाब नल एवळवेट करानी हों ती है जिन्नों आपपा कॉमें ली इंडिया दिफ बोलें था वेस्टेशन जिन्नों आपके दन्याडरियन लेकिन उनुके नेडियन इमिगरीशन जो पोले जान दाए एकम अपनी एजुकेशन दे क्रिदेंशिल्स इवालुएट कर आने एफर एक्जमपल तुसे गर पंजाब देटी दो बैचलर्स कीती है जान दे हैं, instead of master's आपने को पीज डिपलोमा होंदा है, तोड़े points पांच साथ उत्ते थले हो जान देने हैं, so ए सारी चीज आपक है खाल रखनी है, education does not matter, तुसी percentage के निया है, till the time ताने हाथ चीडिगरी है गी है, तुसी ओडिगरी नो evaluate करांदे हो, Canadian credentials से हिसाब देना, then it is absolutely fine. Main candidate, for example, wife जारी है, ते husband, the point which calculate हो जानते हैं? बिल्कुल, जवे आपा पिछले episode चगाल कीती है, अगर तुसी अन्मारिड है हो, that's the best case scenario, क्योंकि आपने spouse नो जवे ही आपा आपा आड कर दे हैं, if we say married, तक ठीक है, लेकिन अगला question आपने को लानदा है, accompanying spouse, अगर तुसी accompanying spouse कर दे हो, ता ताड़े जड़े points हैगे ने, उचाली points अल्मोस थले गिर जान देने, अगर तुसी अपने spouse नो accompany कर दे हो, but अगर आपा ए points नो किवे cover-up करना है, अपा cover-up कर सकते हैं, with their education, हो अगर अपने spouse थी master's हैगी है, तो वी ECA report, अधी evaluation सा डिकल हैगी है, master's considered होई, तुसी अब master's add करोगे, तानो points additional मिल जानगे, ताड़े husband, अगर ताड़े नाल IELTS लिख देनगे, तो नादे साढ़े चे-साथ-साथ-बैंड जानगे, तानो additional 12 तो 15 points मिल जानगे, ताड़े तुसी points accompanying spouse ना lose करोगे, तो points तुसी होथे गेन कर लोगे, यह दो चीज़ा रही, one is your education and the second one is your IELTS. Okay, so very nice जी, जेकर spouse है, आपा कह सकते हैं कि दोनना दे points जड़े मिल सकते हैं, education matter कर दी, IELTS matter कर था, अच्छा, investor visa थी तुसी गल किती सी, business visa थी सब तो पहला जानना चाहांगे, investor visa की है? Business visa, बहुत सारे immigration consultants से business visa कह देने, और आपा अपनी language चाहिए, Canadian immigration चाहिए, start-up visa. Start-up visa is basically, it's start-up तो यापा नूँ word तो ही पता लग जानना है कि तुसी अपना business plan किसे नूँ Canada दे इन्वेस्टर नू sell कर दे हो, ते हो at least 75,000 dollars Canadian तादे बिस्नस चे इन्वेस्ट कर नूँ तयार हों देने ताह तुसी अपना visa लगा सकते हो, ताह तुसी अपना visa लगा सकते हो जदो तादे कुल business plan होएगा, तादे कुल extensive business plan होना चाहिए है कि तुसी Canada दे विच कि में पैसे लाओगे, कि में इन्वेस्ट करोगे, फिर अगर उस इन्वेस्टर नूँ जिमें आपना इंडिया दे विच कहा देन्या, एंजल इंवेस्टर, आजकल बहुत अपनी ये term च ते अगरो तादो पैसे देननों तियार होना है ता उन्नों आपा कैदनेया startup visa, then बहुत सारे इंडिया दे विच बहुत सारे advertisements में रोज देख दिया, business visas दे, business visa बहुत ही detailed, बहुत tedious दे लेंदी process है गया, business visa करके कोई एक term नहीं है कि Canadian immigration चे जड़ी आपाँ डिफाइन कर दे महराष्ट्रा आगया, अपना पंजाब आगया, एदा ही करके Canada देविच states प्रोविंस क्या जाना है, हुन फर एक्जांपल मैं इक प्रोविंस दी गाल करां जड़ा कि बहुत कॉमनली Brampton जिननों क्या जाना है, Brampton एक शेर है, प्रोविंस होदा केड़ा है Ontario, Ontario ओधी state है Ontario दा अपना एक प्रोग्रम है एक एंटर्परियर दा जिननों आपा कैदने निया, Ontario Entrepreneur Program, ओ प्रोग्रम दे अंदर बहुत सारी रेक्वाइमेंट हों दिया, किनी नेट वर्थ होनी चाहिए है, किनी इंवेस्टमेंट तुसी करोगे, तुसी एक्जिस्टिंग बिसन्स ले हो, so it's a very vast, I would say, in depth, बहुत जादा डीप प्रोग्रम सहेगे ने, PNP दे, आपाँ डिफाइन करना हो, केड़े प्रोग्रम दे विच इंवेस्टमेंट करना चांदे हो, किते बिसन्स लेना चांदे हो, existing business लोगे, किनने परसंताद और अदे शेर होएगा, so as I always say, तुसे सा एहोजा बिसन्स विजा, एहोजा बिसन्स विजा प्रोग्रम में जड़े, बहुत बहुत चंसल्टेंट्स अदादान दे, बट उनना अगे प्रोसेस बारे नहीं पता, it's a very lengthy and a long process, अपनो तिन चार साल लग जादेने, प्र होंदे होंदे, क्यों कि इनिशली आपाँ वर् आपते हैं कि नहीं से तो हम आप अपन कोई णोस्तोर गारो बहुता है नहीं कोई चिज़ी गाल चारोगे हैं कोई क्यों दे कोई बहुत जादा है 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 थे पोटना है, साखने कोँ बहुत जादा बुझा Deswegen,ersonal शीम्हें मलें साथ कि आपाँ जार्थिनमें बेन की वर्चाम वेभी दोशने हैं थे इस जिए हम गाल कर ले तो पेट्रोल पंप दी गाल कीड़ी है जड़ा कि पार पारिव देविज़ा पहत कमन ली जान्ड है कि रहुड इज है लख लीक लेड़ा प्रशेंड़ पार्सिब पार चाहरीं प्रश्द भीक्त दीज़ा कैसे जिए जिए हम प्रोसेस है प्र काफी लंबा प्रोसेस है और राइट गाइडेंस ना लगा चलोगे ता कुछ भी मुश्किल नहीं है गा इस आपसलूटली पॉसिबल तो गेट प्रो फ्रू इन्वेस्टमेंट जिवे मैं ऑंटेरियो धी हुने गाल कारी इसी मैं ओधी ही एक्जामपल लग प्रिस्टर वीजा ओंटेरियो तुसी कुम में तुसी बिजनस कार्ड लिटे वरियस लोकेशिंदे तुसी बहुत चारे लोकानो मिले और सारे प्रूफ तुसी अपने नाल लगान दे हो तु शो कि तुसी एक्स्प्लोरेटरी विजट कीता कैन्ड लास्ट बारा मीने तुसी एक्सप्लोर क्षिंदेग कंड लॉक्रल मीन तुसी एक्ष्तिंग घुर्च ठना पार लिए ज़ाइन जुनेसं यहार विजदेन रूप् that वत जाइब गर्ण बहुत सारे प्रूबी खीटर्टारीन तुसी बहृत सारे पेप्र वर्क उध्षिंदेज कारिब क्र्र भी किन्नी नेट वर्थ है तुसे अधिन इंवेस्टमें चिन्नी करोगे तुसे अधिन वरी लिंदी अधि प्रोसेस इफ वाई से ब्त येस इट इस डेफिनेटली पॉसिबल बिल्कुल पॉसिबल है गहा है तुछ प्रोविस्टर वीजा थूझे थूझे बिजनस वीजा आपा इंडिया ज कहरें बट इना आपा चैनल एंटर्पेनुर वीजा कह देना हर प्रोविंस को अपना एंटर्पेनुर स्ट्रीम हों दिया जिदे तुसी आपनी फाइल लगा सकते है किसे ने इन्वेस्टर वीजा थे जाना हुए ओधी कोई एजुकेशन में मैटर कर दिया सेकिंड के ओधी अपा आई ट्र बैंक स्टेटमेंट्मेंट्स एक इनिया को हुनिया चाहिए है जिबहे हार प्रोविंस थी अलग रिक्वाइमेंट हों दिया ओंटेरियो ने अगर मै प्रोपर्टी पेपर्स दिखाने पिन दें एंग्जिस्टिंग बिजनस दिखाने बहुत जरूरी हो तो अगर किसे सीनियर मैनेजर है और किसी कंपनी साथ पिछले दो साल ताड़ कॉंटिनूस वर्क एक्स्पिरियंस होना जरूरी है उमरे दिच कोई मैटर नी कर दी एज अबिसली इंवेस्टर दे जड़ा बंदा जाएगा ओ 45-46 वाला बंदा जो इनाफ साड़ तिन चार करोड रुपया प्याय बैंक चे पिछे ओ इन्वेस्ट कार पानगे ओ हो जी साड़े को प्रोफाइल आंदिया ने ताड़े को एट हंड़ड थाउजन डॉलर्स दी वर् कोड़े बहुत सारी कालकुलेशन है आप अपने पॉइंट कालकुलेट कर दे अपना प्रूफाइल अगर जाड़ बिजनस प्लान है अपना की बिजनस ओते खोलांगे आप किमें खोलांगे क्या आप अथे दो बंदे राख पाँवांगे गानेडियन पर्मेन राख पाँ इस सारियां चीज जहां बहुत एक्स्क्लूसिवली सानु गो थू करनियां पेंदियां तुसी होते किते रेंट जगा लोगे हाव यू बहुत सारे फैक्टर्स आ जानदे हैं जदो आपा इंटर्पर्ने और वीजा दी गाल करने श्रू कर देयां सो वीजा दी ऐसी गाल करें पर वही गाल है कि बहुत डिटेल देवेच प्रॉपर एक बहुत टाइम भी लगेगा बहुत सारी आपा कह सकते हैं कि जब पंजाबीच कल करी है कि काग जी खार रहा ही तो हडी प्रॉपर होएगी सो पर जेकर तुसी लगवाना चौने तो हडी नेट वर्थ अच्छी है गी अच्छा पैसा तो हडी कुल हैगा इन्वेस्ट करना चौने जिवे माम ने दसे पॉसिबल्टी है गिया जी जरूर है गिया ते एक वरी ओफस देवेच पहुंच के डिटेल देना तुसी प्रॉ और को में दो हम ब monkey जा कर देख अच्य है एस वीजा ते विच टेवी जा सकती है तो फम ळेंघी है ज हुआ हुआ जै ओर जा सकती है इस देख देख तनी घड हुआ जा सकती है बिल्कुल फमली ना जा सकती है बट आस ईसा फैमिल कुछ है निया समय 16 05 कैनं सिर्ड पिज ब तर नो पिलना वर्क पमिट देगी गवर्मेंट, Canadian Immigration तर नो सब कुछ अगर अपना ठीक हो गया, तर नो वर्क पमिट मिलेगा तुसी Canada वर्क पमिट ते आओगे उस्तवाद तुसी आ के चानदा देविच अपना दो साल तीन साल अपना बिजनस संबालोगे, देगे for example 20 months तो साथ दिखाना होंडहोंडे, तो बर त biggest इन पल्से मिलेश्त hmm विजनसी वेलोवेशन होंडियोंड होंडियो चुछ थर श्रिय Bossajan कल लिस प्रविस्दिर्मेंट करड़ोंडें नों स्पैशलियो तड़ीремोंड लिए अपने पर्मिट कर देखोर थी चीन जिए ओड़ प्रीमा इनिर्पनिया वीज वगै को पुछै कि यहा टैसे सब्सक्राइष निजा है कैया टिया टताख पुछी कि大家都 corn अधनी नाग तर वर्क पर्मिट जाएगा अधर वार केटेगरी आपा गल कर दिया स्टडी वीजा हो गया पीर हो गई और वर्क पर्मिट हो गया है तो डारेक्ट कई लोग गे विसो कि मैं गल ओही लोग का नहीं करना चाहिए कि कि विलज्च विलग देख रहे ने सोना नू जो गलना सोना न अनल दियाने है ना तो एक वर्क पर्मिट दिया सी गाल कर दिया किसी वर्क पर्मिटे चले गए असी नॉमान निउस्पेपर देख देहां कि उत्या इस जगाते इन्ने जॉबली लोग चाहिए तो है इदा दी कोई काटेगरी कि मालों के तो हनो उत्ते कोई जॉब दे रह नहीं पैसे तो दो गेता पन्यापॉंट वाली से तानो जॉब उफर देढांगे या दोसो पोईंट वाली जॉब आफ़र देढांगे बिल्कुल बिलीव ना करो दा पोसिबल जॉब ऑपनी हों यह ए ल्माए अपनी होंदी है अगर तानो कंसल्टेंट पैसे लेके बूल अगर मार्केट इंपक्ट असेस्मेंट फुल फूर्म हों दिये कनेडियन इम्मिग्रेशन देविच मतलब की कैनडा ने डिफाइन कीतिया हुई है जॉब तुसी अगर अगर बेसिक जिसम जावा कैनडा तानो एंग एंप्लॉयर तो कैनडा बैठा हुया कि तानो कोई भी कनेडियन सिटिजन ते पी आर नहीं लबया ते तान तुसी जाके फॉरन नैशनल नू जॉब ओफर देना चाहरे हो एदे ली चार हफते दा लंबा प्रोसेस चल दा है जिदा इस तानो प्रूफ करना पेंदा है कनेडियन इमिग्रेशन नू कि मननू कोई सिटिजन या पी प्लीज डोंट फॉल इंट दाट ट्राप पिल्ला डेफिनिटली अपना यह देखो कि जड़ा तानो जॉब ओफर दे रहे है अपने आप गूगल ते चेक करो आजकल सारे अदे हत्थाने विछ फोन है गेने गूगल करो कि जड़ी कंपनी तानो दित्ती जारी है और कंपन जरूरी है before you apply for your work permit or before you apply with any consultant बिलकुर जी ते आन देनाल तुसी शो सुनिया हुएगा जब प्रोपर डिटेल ते विछ अल्मस्ट असी हर केटेगरी बारे गल कीती है यह चाहे हो PFC चाहे वर्क परमिट सीगा चाहे investor business visa जो तुसी सुनन देविछ तोहनो मिल दा है चाहे study visa युशी जे डीवी कर्टेगरी देविछ जाना चौने जो एक वरी ओफस देविछ पाहं चो डॉकुमेंट शेयर करो तू थाएंक जो मुच माम थैंक यू जी तो इसे द्राण मनुपरिकन विदेविचाज़ा सर्शेटा